हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनिया, Soniya ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियोस, मेरी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके उसके लिए बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। चलिए आज की रेसिपी की ओर चलते हैं। आज की रेसिपी बहुत ही टेस्टी होने वाली है। इसके लिए यहाँ मैंने दो पॉट लहसुन लिया है। लहसुन को कलियों को इस तरह से हमें अलग कर लेना है। अब गैस ऑन कर लें और एक स्ट्रेनर में डालकर इन्हें इस तरह से गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करते हुए हमें इन्हें कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से रोस्ट कर लेना है। इससे बहुत ही जल्दी लहसुन छिल भी जाएंगी और हल्की सौंधी सी खुशबू आने तक हमें इन्हें रोस्ट कर लेना है। देखिए इस तरह से हमें रोस्ट करने के लिए कुछ सेकंड ही लगेंगे। अब हमारी लहसुन अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब गैस का फ्लेम हमें ऑफ़ कर देना है और इन्हें अभी बहुत गर्म है तो दो से तीन मिनट के लिए इन्हें ठंडा करने के लिए रख देंगे। इसके लिए एक प्लेट में डालकर इन्हें अलग रख दें। देखिए दो से तीन मिनट के बाद लहसुन ठंडा हो चुका है। अब ये कितनी आसानी से छिल रहे हैं और हमारे लहसुन हाथ में आते ही अलग हो रहे हैं छिलके। इस तरह से हाथों से रफ कीजिए और सभी छिलके अलग हो जाएंगे और लहसुन भी हल्की सी पक चुकी है। देखिए इस तरह सभी लहसुन को छील लिए हैं। अब एक इस तरह सा खल ले लेंगे। अब सभी लहसुन को डालकर हमें इसे दरदरा सा कूट लेना है। हमें इन्हें पूरा चिकना नहीं पीसना है। इस तरह से कूट के लेंगे तो बहुत ही टेस्टी चटनी बनके तैयार होगी। अब फ्राई पैन में एक से दो चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। मस्टर्ड ऑयल में Lahsun_ki_Chatni बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आप मस्टर्ड ऑयल नहीं खाते तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाने पर हाफ टी स्पून राई, हाफ टी स्पून जीरा और जो लहसुन कूट के रखे थे उसे लेंगे। अब अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। अब कुछ सूखे मसालों में half teaspoon red chilli powder, half teaspoon धनिया पाउडर और वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर हमें थोड़ा कम ही लेना है। और हल्का तीखापन लाने के लिए कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग, चटपटा टेस्ट लाने के लिए अमचूर पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ही तुरंत हमें इसमें एक से दो चम्मच के करीब पानी डाल देना है ताकि हमारे सभी सूखे मसाले जले ना।
आप इस चटनी को बनाकर 10 से 15 दिन के लिए स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। इस चटनी को बनाने के बाद इसके साथ मैं आपको बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाकर भी दिखाऊंगी। इसके लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। देखिए पानी सूख चुका है, अब इन्हें गैस का फ्लेम ऑफ करके ठंडा करने रख दें। साथ ही अब एक मिक्सिंग बाउल में यहाँ मैंने दो कटोरी गेहूं का आटा, साथ ही चार चम्मच बेसन। बेसन डालने से हमारे नाश्ते में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और हमारे पराठे बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। बारीक कटी हुई हरी धनिया, थोड़ी सी कसूरी मेथी को हाथ से इस तरह से क्रश करके ले। अगर आप यहाँ कसूरी मेथी नहीं खाते हैं तो आप इन्हें स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह अजवाइन भी ले सकते हैं। अब साथ ही इसमें स्वाद अनुसार नमक और दो से तीन चम्मच वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। इसमें हमने बेसन डाला है इसलिए ऑयल डालना भी ज़रूरी है, तो हमारे हाथ में यह चिपकेंगे नहीं। अब अच्छे से इन्हें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें एक नरम आटा लगा लेना है। याद रखें, जब कभी भी आप इस तरह से आटा लगाएं तो पानी थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। अब इस तरह से पानी थोड़ा-थोड़ा डालते हुए मैंने यहाँ एक सॉफ्ट आटा बनाकर तैयार कर लिया है। अभी आटे को हमें एकदम ज़्यादा गूँथना नहीं है, बस एक सा कर लें और इन्हें पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने छोड़ दें। अब एक तरफ पाँच मिनट के बाद देखिए इस तरह से ये हल्के से सेट हो चुके हैं। अब हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसे अच्छे से चिकना कर लें। अब इनकी छोटी-छोटी लोइयां तोड़कर इस तरह से इन्हें लोइयां बना लें। देखिए इस तरह से सभी आटे की लोइयां बनाकर तैयार कर लें। अब एक पटा लेंगे, उसमें गेहूं का सूखा आटा डस्ट करेंगे और इस तरह से रोटी बेल लेंगे। रोटी हमें एकदम पतली नहीं बेलनी है, जैसे हम नॉर्मल रोटी बेलते हैं ना, उससे थोड़ी मोटी ही बेलनी है। इस तरह से देखिए हल्की मोटी ही रखनी है। अब यहाँ मैंने ग्रीन चटनी ली है। ग्रीन चटनी वही नॉर्मल वाली जो हम पकौड़ी के साथ सर्व करते हैं। अब हल्के आधी चम्मच चटनी लेकर रोटियों में अच्छे से फैला देंगे, किनारों को थोड़ा सा छोड़ देंगे। अब जो लहसुन Garlic_chutney बनाए थे वो आधा चम्मच Lahsun_ki_Chatni लेंगे और उन्हें भी अच्छे से चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। देखिए आप इस चटनी को पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब यहाँ तो मैंने आटा आपको लगाते दिखाया, अगर आपके पास टाइम ना हो तो पहले से ही आटा आपके पास रखा हो तो आप उस आटे से भी इस तरह से पराठा बनाकर सर्व कर सकते हैं, वो भी खाने में भी बहुत टेस्टी लगेंगे। अब इस तरह से पराठे को फोल्ड कर ले चौकोन शेप में। अब यहाँ फिर से थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे और हमें चौकोन पराठा बेल लेंगे। और याद रहे, जब पराठा बेले तो हल्के हाथों से ही बेले, नहीं तो Lahsun_ki_Chatni बाहर आ जाएगी। देखिए इस तरह से हमें हल्के हाथों से ही पराठा बेलना है। देखिए पराठा अच्छे से बेल चुका है। अब इसे एक तवा गरम कर लेंगे। तवा आपके पास जो भी हो, लोहे की नॉन स्टिक तवा जो भी आपके पास हो आप ले सकते हैं। तवा गरम हो जाने पर पराठे को डालेंगे और कुछ सेकंड जब एक तरफ से सीख जाए तो इन्हें दूसरे साइड पलट दें। अब इसे थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल या आप जो आपको पसंद हो घी बटर वो लगाकर आप इन्हें दोनों तरफ से इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होते तक पराठे को अच्छे से सेक लें। दूसरी साइड भी तेल या घी लगा लें। अब अच्छे से इन्हें चारों तरफ से घी तेल लगाकर दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए हमें इसी तरह से पराठों को सेक लेना है। पराठा खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आपको इस पराठे के साथ कोई भी सब्जी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। आप इस पराठे को तो ऐसे ही खा सकते हैं। आप इस पराठे को लंच में, डिनर या नाश्ता जब चाहे तब आप इसे बनाकर खा सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं। खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। देखिए इसी तरह से सभी पराठा को सेक ले। मैंने हरी वाली चटनी और दही के साथ सर्व किया है। आप चाहें अपने पसंद के अचार के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आपको मेरी लहसुनिया paratha की रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। हम फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.